हेलो दोस्तों, मैं हूं हैदर अली, आप सभी का स्वागत है क्लाइमेट इंग्लिश पर। दोस्तों, आज हम देख रहे हैं पार्ट्स ऑफ स्पीच के preposition में कुछ prepositions वर्ड हैं जो हम देखेंगे। तो आज हम देखेंगे ऑन, जिसका हिंदी में अर्थ लेना है पर, ऊपर, को, में, इस तरह के जहाँ ज़रूरत होगी हम वहाँ ऑन का प्रयोग करते हैं। दोस्तों, हम में, को, ऊपर या पर, इस तरह से किसी बीच पर होकर या नीचे, उसके नीचे या हवा में होकर, इस तरह से जो भी वर्ड होता है हम उसको जानते हैं। लेकिन हमें इसका सिर्फ ट्रांसलेशन सीखना है। तो कहाँ कौन सा ट्रांसलेशन लगाएंगे उसके लिए हमें इस बात को सीखना है। ऑन का प्रयोग स्थान स्पर्श, ऑन का प्रयोग स्थान स्पर्श के भाव को अभिव्यक्त करने के लिए पर के अर्थ में, अर्थ में होता है, पर के अर्थ में होता है। ऑन का प्रयोग स्थान स्पर्श के भाव को अभिव्यक्त करने के लिए पर के अर्थ में होता है। जैसे the cup is on the table, the cup is on the table, cup मेज के ऊपर है। The cup is on the table, cup मेज के ऊपर है। दूसरा देखेंगे, he was carrying a suitcase on his head, वह अपने सर पर, ठीक है, वह अपने सर पर एक सूटकेस लेकर जा रहा है। कैरी माने ले जाना, carrying, he was carrying a suitcase on his head, वह अपने सर पर एक सूटकेस लेकर जा रहा है। दूसरा हम देखेंगे, यह समय समीपता, समय और समीपता दो अलग अलग वर्ड हैं। यह समय समीपता इंगित करता है। जैसे school remain closed on Sunday, school remain closed on Sunday, विद्यालय प्रत्येक रविवार को बंद रहता है। Remain closed on Sunday, Sunday के दिन प्रत्येक रविवार को स्कूल बंद रहता है। हम दूसरा देखेंगे समीपता इंगित करने के लिए, his, his house is on the main road, his house is on the main road, उसका घर मेन रोड पर है, मुख्य सड़क पर, मार्ग पर है। मेन रोड, रोड मतलब सड़क है, मेन मुख्य सड़क पर है। His house is on the main road, उसका घर मुख्य सड़क पर है। और हम देखेंगे आगे तीसरा इसके अर्थ की जरूरत थी, यह आधार, कारण इत्यादि इंगित करता है। यह आधार या कारण, कहीं कारण हो तब भी इंगित करता है। The story is based on fact, the story is based on fact, यह कहानी फैक्ट माने सत्य कथा, सच्चाई पर आधारित है, बेस्ड माने आधारित। The story is based on facts, यह कहानी सच पर आधारित है। और हम आगे देखेंगे दूसरा word, she was take into custody on the charge of murder. उसे हत्या के जुर्म में, हत्या के केस में उसे कस्टडी में ले लिया गया, on the charge of murder. In the नहीं होगा, इस तरह से होगा। आगे देखेंगे, ऑन का प्रयोग यात्रा के साधन के लिए होता है। ऑन का प्रयोग यात्रा के साधन के लिए होता है। जैसे he was on the bus, यहाँ द लगाएँगे, ऑन द बस रहेगा। He was on the bus, he was an on an aeroplane, वह हवाई जहाज पर है। He was on cycle, cycle, he was on cycle, वो साइकिल पर है, इसका मतलब वो सफर करके आ रहा है। He was on scooter, वह स्कूटर पर सफर करके आ रहा है। हमने यात्रा का कह दिया है तो इसमें और भी हम जोड़ेंगे। हम मैं, मैं कह सकता हूँ ही वाज ऑन हॉर्स, वह घोड़े पर है, इस तरह से हो जाएगा। दूसरा हम कह सकते हैं और भी कुछ उसमें word, he was on foot, foot मतलब अपने पैर से है, ही वाज ऑन फुट, ठीक है, तो वो पैर पर है, इसका मतलब ये नहीं ही वॉक ऑन फुट, वह अपने पैर पर टहल रहा है, अपने पैरों से मतलब पैदल टहल रहा है, इस तरह से हो जाएगा। और इसमें और भी जो होगा साधन, यात्रा का साधन, उसमें हम ऑन का प्रयोग करते हैं। दोस्तों ऑन का प्रयोग के विषय संबंध के अर्थ में होता है। ऑन का प्रयोग के विषय के संबंध के अर्थ में होता है। This book is on English grammar, this book is on English grammar, यह पुस्तक इंग्लिश ग्रामर अंग्रेजी व्याकरण पर आधारित है, इस तरह से। This book is on Phoolan Devi, यह पुस्तक फूलन देवी पर है, तो मतलब उन्हीं के ऊपर लिखी गई है। ऑन का प्रयोग आधिकारिक रूप से सदस्य होने के भाव को अभिव्यक्त करने के लिए किया जाता है। जैसे he is on the staff of the BSc, BPSC, he is on the staff of BPSC, वो बीपीएससी के स्टाफ में है, ठीक है, कर्मचारी है, इस तरह से हो जाएगा। She is on the committee, she is on the committee, वो समिति में है, ठीक है, समिति पर है, किसी की तरफ से उन्हें अप्रूवल है। ऑन का प्रयोग की ओर के अर्थ में डायरेक्शन का बोध कराने के लिए होता है। जैसे the robber drew a dagger on him, और है लास्ट वाला he fire on the boar, he fire on the boar. दोस्तों वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कर दें। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। वीडियो देखने के लिए थैंक यू.